Hello friends, welcome to Knowledge Point. आज हम Geography में उत्तरप्रदेश के बारे में पढ़ेंगे। उत्तरप्रदेश में जो भी छोटे छोटे एग्जाम होते हैं या UP pcs के प्री में, लोअर pcs, up pcs, sameeksha adhikari, si, इनमें जो भी Geography में यूपी से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ज़्यादा डिटेल में तो नहीं जाऊंगा मैं, लेकिन जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बार बार रिपीट होते रहते हैं उन क्वेश्चनों को हम इस वीडियो में देखेंगे। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। भारत के नक्शे में यूपी आपको पता ही है किधर है। पहले उत्तरप्रदेश का नाम संयुक्त प्रांत था, आप जानते ही होंगे। 26 जनवरी 1950 तक इसका नाम संयुक्त प्रांत था। इसके बाद इसका नाम बदलकर उत्तरप्रदेश कर दिया गया। अट्ठारह सौ अट्ठावन तक उत्तरप्रदेश की राजधानी आगरा थी और अट्ठारह सौ अट्ठावन से 1921 तक इसकी राजधानी इलाहाबाद रही थी और 1921 के बाद इसकी राजधानी है लखनऊ। 1921 से अब तक इसकी राजधानी लखनऊ है। और 1921 में ही यूपी में विधान परिषद का गठन हुआ था। दोस्तों, उत्तरप्रदेश का क्षेत्रफल दो लाख चालीस हज़ार नौ सौ अट्ठाईस वर्ग किलोमीटर है। इसे आप नोट कर लीजिए। जो भी मैं इसमें बताने वाला हूँ वीडियो में सभी इंपॉर्टेंट है, सभी बार-बार एग्जाम्स में, यूपी के एग्जाम्स में बार-बार रिपीट होने वाली चीज़ें हैं सब ये। तो इसका क्षेत्रफल इतने वर्ग किलोमीटर है, इसे नोट कर लीजिए आप। और ये भारत का लगभग seven point three three percent है, ठीक है। क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तरप्रदेश का भारत में चौथा स्थान है। देखिए, पहला है राजस्थान का, दूसरा है मध्य प्रदेश का, तीसरा है महाराष्ट्र का, इसके बाद आता है यूपी, ठीक है। इनका क्रम भी आप याद कर लीजिए, काफ़ी बार पूछ लिया जाता है। दूसरे नंबर पर कौन आता है, तीसरे पर कौन आता है, चौथे पर कौन आता है, ये पूछ लिया जाता है। पूरे भारत में सबसे ज़्यादा जनसंख्या उत्तरप्रदेश की है और जनसंख्या घनत्व बिहार में सबसे ज़्यादा है। देखिए, जितने भी आपको ये अलग-अलग कलर के दिखाई दे रहे हैं, इसमें सब ज़िले हैं और यूपी में 75 ज़िले हैं और 18 मंडल हैं। ये 18 मंडल 75 ज़िलों में विभाजित हैं। देखने से आपको लग रहा होगा सबसे बड़ा जो ज़िला है वो है लखीमपुर खीरी, ठीक है। देखिए कितना बड़ा एरिया है इसका। तो सबसे बड़ा ज़िला जो है लखीमपुर खीरी है और सबसे छोटा ज़िला कौन सा है, हापुड़, ठीक है। ये दोनों ज़िले आप याद कर लीजिए, सबसे बड़ा लखीमपुर खीरी और सबसे छोटा हापुड़। और उत्तरप्रदेश में ऐसा ज़िला कौन सा है जिसकी सीमा सबसे ज़्यादा राज्यों से टच करती है, तो वो है सोनभद्र। यहाँ देखिए, ये है सोनभद्र सबसे नीचे। देखिए इससे इधर को तो यहाँ पर बिहार है, तो बिहार को भी टच करता है। फिर नीचे आता है झारखंड, झारखंड को भी टच करता है ये। और फिर नीचे आता है यहाँ पर छत्तीसगढ़, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर मध्य प्रदेश है। तो ये इन चारों राज्यों को टच करता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये।
पूछ लिया जाता है कि उत्तर प्रदेश का कौन सा जिला है जो सबसे ज़्यादा राज्यों को टच करता है। और सबसे दक्षिण का जिला भी सोनभद्र है। यूपी में, उत्तर प्रदेश में सबसे दक्षिण का जिला सोनभद्र है, इसे भी याद कर लीजिए। इसके नक्शे के बारे में जानकारी है, कौन सा जिला कहाँ पर है, थोड़ा बहुत भी अगर जानकारी रखते हैं तो अपने दिमाग में एक इमेज बन जाती है, उसी इमेज के हिसाब से हम इसका आंसर दे देते हैं। अब नक्शे में देखकर आप देख रहे हैं यहाँ पर सोनभद्र सबसे नीचे है, तो इसे रटने की ज़रूरत तो है नहीं, आपको पता है सोनभद्र नीचे है तो सबसे दक्षिण में सोनभद्र होगा और सबसे पूर्व में बलिया होगा। और इसी तरीके से हम देखते हैं सबसे पश्चिम में कौन सा है, यहाँ देखिए सबसे पश्चिम में थोड़ा आपको परेशानी पड़ेगी तो थोड़ा इसे याद कर लीजिए। सबसे पश्चिम में जो आता है यहाँ पर देखिए शामली आता है, सबसे पश्चिम में शामली आता है और सबसे उत्तर में सहारनपुर, उसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। तो इन चारों ज़िलों को आप याद कर लीजिए ठीक से। और दोस्तों आपको पता ही है यहाँ से गंगा निकलती है लगभग, यहाँ से होती हुई यहाँ पर इलाहाबाद में आ जाती है। इलाहाबाद के बाद ये पश्चिम बंगाल से फिर बांग्लादेश में होती हुई नीचे बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है। और किसी सहायक नदी है वो भी उत्तराखंड से निकलती है, यहाँ से बहती हुई इस तरीके से आती है और वो यहाँ पर इलाहाबाद में गंगा नदी में मिल जाती है। ठीक है, नीचे वाला उत्तर प्रदेश का पठारी क्षेत्र है और ऊपर वाला ये उत्तर का जो क्षेत्र है ये भाबर तराई क्षेत्र है। तो इन दोनों के बीच के क्षेत्र को, ये जो क्षेत्र है पूरा जो गंगा के एरिया में आता है, यहाँ से सहायक नदियाँ गंगा में मिल जाती हैं, तो इस क्षेत्र को कहते हैं हम मैदानी क्षेत्र, या इसे गंगा यमुना का मैदानी दोआब कहा जाता है। ठीक है, तो इसे आप ठीक से याद कर लीजिए। दोस्तों यहाँ पर दिल्ली है और ये अपने भारत की राजधानी है। तो राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र मतलब एनसीआर में उत्तर प्रदेश के सात जिले आते हैं। ये है देखिए मुजफ्फरनगर, बागपत, मेरठ, गाजियाबाद, हापुड़, गौतम बुद्ध नगर, बुलंदशहर, ये सात जिले हैं। ये सातों जिले एनसीआर में आते हैं। ये सब याद कर लीजिए, यही पूछा जाता रहता है क्वेश्चन। देखिए भारत में उत्तर प्रदेश एक ऐसा जिला है जिसकी सीमा सबसे ज़्यादा राज्यों को टच करती है। इसकी सीमा आठ राज्यों को टच करती है और एक केंद्र शासित प्रदेश को टच करती है, मतलब कुल मिलाकर नौ राज्यों को टच करती है, जिसमें कि एक दिल्ली है। यहाँ देखिए उत्तराखंड से टच करता है, ऊपर यहाँ पर हिमाचल प्रदेश से थोड़ा सा टच करता है, उससे नीचे हरियाणा से, फिर दिल्ली से, राजस्थान से, फिर यहाँ पूरा ये मध्य प्रदेश से, फिर यहाँ छत्तीसगढ़ आ जाता है, झारखंड, बिहार। तो ये आठ राज्य हैं और एक ये केंद्र शासित प्रदेश है। और इन्हें याद करने की जरूरत नहीं है, अगर आप मैप में देखा है आपने ठीक से मैप के बारे में जानते हैं कौन सा राज्य कहाँ पर है, तो इसे भी याद करने की कोई ज़रूरत नहीं है। और जब भी आप Geography पढ़ते हैं, Geography में मैप से रिलेटेड कुछ भी पढ़ते हैं तो, तो आपके सामने मैप ज़रूर होना चाहिए। ठीक है, थोड़ा मैं और बता देता हूँ। अब देखिए क्वेश्चन आता है, उत्तर प्रदेश की सीमा सबसे कम किस प्रदेश की सीमा को स्पर्श करती है? मतलब सबसे कम हिमाचल प्रदेश की सीमा को स्पर्श करती है, छोटा सा यहाँ पे थोड़ी सी स्पर्श करती है, तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और सबसे ज़्यादा मध्य प्रदेश को टच करती है, यहाँ से यहाँ तक लगभग ये पूरा मध्य प्रदेश को टच करती है। यहाँ पर देखिए घुमा हुआ है जिसकी वजह से और ज़्यादा बढ़ जाती है सीमा, थोड़ा सा जुड़ा हुआ है।
ललितपुर से, तो इसकी वजह से और ज़्यादा बढ़ जाती है इसकी सीमा। और ऊपर ये उत्तराखंड जो है ये पहले उत्तर प्रदेश में आता था। 9 नवंबर सन 2000 को उत्तरांचल उत्तर प्रदेश से अलग किया था और इसका उत्तरांचल का नाम सन 2007 में उत्तराखंड कर दिया गया था। और दोस्तों उत्तर प्रदेश की जलवायु उष्णकटिबंधीय और मानसूनी है। देखिए यहाँ पर एक गोरखपुर है, इस गोरखपुर में प्रदेश की सबसे ज़्यादा वर्षा होती है। मतलब अगर क्वेश्चन आ जाता है कि उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा वर्षा किस ज़िले में होती है तो कौन सा ज़िला है वो? गोरखपुर है, ठीक है। और सबसे कम किस में होती है? मथुरा में। मथुरा कहाँ पर है? ये देखिए मथुरा है, सबसे कम वर्षा इसमें होती है। इसमें एक सौ चौरासी पॉइंट सात सेंटीमीटर तक वर्षा होती है। और दोस्तों आप जानते हैं यहाँ पर नीचे यहाँ बांग्लादेश है, बांग्लादेश से नीचे को बंगाल की खाड़ी है, तो इस तरीके से यहाँ पर बंगाल की खाड़ी है, तो इधर यहाँ पूरा समुद्र है, तो इधर से जो हवा आती है उससे वर्षा होती है। तो क्वेश्चन आ जाता है मतलब प्रदेश की अधिकांश वर्षा कौन से मानसून से होती है, तो कौन से मानसून से होती है? अधिकांश वर्षा बंगाल की खाड़ी से आने वाले मानसून से होती है। और इसे हम पूर्वा कहते हैं। गांव में आपने सुना होगा कि पुरवाई चल रही है, पुरवाई चलती है तो वर्षा होने की संभावना रहती है। तो उसका मतलब वही रहता है कि मतलब उस समय जो हवा चलती है बंगाल की खाड़ी की ओर से आती है हवा, तो समुद्र से पानी लेकर आती है और उससे वर्षा हो जाती है। और बाकी दोस्तों अगर आपके मैप ठीक से समझ में आ गया होगा तो आप बाकी डिटेल में बुक से पढ़ सकते हैं। अगर फिर भी आपको कहीं डाउट है जो आपको मतलब बुक से समझ में नहीं आता है तो आप इस वीडियो के नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। और दोस्तों जल्द ही मैं उत्तर प्रदेश की लोकतंत्र की वीडियो लेकर आने वाला हूँ, जिसमें आपको थोड़ा लोकतंत्र के बारे में, उत्तर प्रदेश के लोकतंत्र के बारे में बताऊँगा। और ये जो भी उत्तर प्रदेश की वीडियो बनाता हूँ मैं, वो उत्तर प्रदेश के एग्जाम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जैसे कि मैंने आपको बताया ही है, upper PCS, lower PCS, sameeksha adhikari, UPSI और बाकी समूह गए कांस्टेबल, इस टाइप के जितने भी एग्जाम होते हैं यूपी के, सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आप जानते ही हैं जीके के पेपर में यूपी से काफ़ी पूछा जाता है। तो ये वीडियोज़ आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होंगी अगर आप यूपी के किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। तो उम्मीद है दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए, जिससे कि आपको नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन प्राप्त होती रहेंगी। चलिए फिर दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.